हेलो दोस्तो नमस्कार कैसे आप सभी दोस्तो ऐसे most important क्यूसन लेकर आया हूँ जो कि आपके exam के लिए most important है इन में से आपको अपने exam में जरूर शेजरूर मिलेंगे तो दोस्तो इस वीडियो को continuous अंतक देखना है और दोस्तो इस वीडियो को अभी like कर दो यदि आपने मारे इस YouTube चैनल YouTube को subscribe नहीं किया है तो कर दिजिएगा दोस्तो और दोस्तो आपके लिए most important वीडियो है शुरूरात करते हैं सबसे पहला question है परियावन को बचाने के लिए चिप को अंदोलन का समन्द किस राज्य से है चिप को अंदोलन हुआ था दोस्तो आपको पता हुआ इसका समन्द किस राज्य से है उत्तर परदेश जारखंड 36 गण उत्राखंड तो दोस्तो इसका right answer आएगा option 4 उत्राखंड उत्राखंड राज्य से है चिप को अंदोलन बोतिक एवन जेविक परियावणिय विज्यान में वेवारगत परिवर्तन है तो दोस्तो इसका right answer आएगा option 4 उपरोकत सभी नेक्स्ट क्यूशन है दूर दर्सन रेडियो नाटक कभी गोश्टियो एव सिनेमा दवारदी जाने वाली परियावनिया शिक्ष्या को कहते हैं उप्चारिक अनोप्चारिक पठे करम शिक्ष्या या विद्यालाई शिक्ष्या तो दोस्तो इसका राइटन सुराएगा उप प्रिष्टी या ताप पर तो दोस्तो इसका राइटन सुराएगा प्रिष्टी या ताप पर यदि किसी बालक के सरीर में सांस की कमी हो जाती है तो दोस्तो इसका राइटन सुराएगा वह कूपोशन से गरिष्ट है नेक्स्ट क्यूशन है एक अवस्ता से दूसरी अवस्ता में पानी के बार-बार बदलने तता फिर शेजल में प्रवर्वर्थ्ट होने की परकरम को क्या गयती है वर्षा जल्चकर वास्तपोश सरजन या संगनन तो दोस्तो इसका राइटन सुराएगा उप्सन दो कि जल् कॉल्थन और वास्पिकन में अंतर है कॉल्थन में दरव से वास्प में प्रवर्तन रेखा जा सकती है जबकि वास्पिकन देखा नहीं जा सकता कॉल्थन में जल की अवस्ता बदल जाती है जबकि वास्पिकन में नहीं बदलता वास्पिकन किसी भी ताबमान पर हो सकता है जबकि कवल्थन नहीं कवल्थन में दरो का आयतन कम हो जाता है जबकि वास्पिकन का नहीं तो दोस्तो इसका राइट अंसवर आएगा ओप संतीन कि वास्पिकन किसी भी ताबमान पर हो सकता है जबकि कवल्थन नहीं पेट्रोलियम दीरे दीरे खतम होने को है यह वैकलिप उर्जा की और हमें जाना चाहिए इसमें कौन सा वैकलिप उर्जा हो सकती है पेश्टिसाइड्स, बायो फरिटिलाइजर्स, सेंथेटिक फरिटिलाइजर्स या बायो गैंस तो दोस्तो इसका राइट अंसर है option for bio gas नेक्स्ट क्यूशन है निमन मेशे कोन वायू परदूशन का काण है कारखानों से निकलने वाले दुआ, वानों से निकलने वाली gas जनती लकड़ी या चार कॉल में निकली gas या उपरोक्त सभी तो दोस्तो राइट अंसर है उपरोक्त सभी नेक्स्ट क्यूशन है सोर परदूशन को नियतित करने का उपाई है मसीनों का उची तरक रखाओ, उद्योगों को अबादी छेतर से दूर सतापित किया जाए संगन विरिक्षवर उपन किया जाए या उपरोक्त सभी इसमें कौन सा स्थान है, पहला दूसरा तीसरा चोथा तो दोस्तो आपको बताए कि बारती रेल बहुत ही फिमस अईसिया में सबसे फर्ष्ट पाईदान पर है पहला स्थान है हवा में अक्सिजन का परतिशत लगबग कितना है हवा में 44, 23, 44, 21 तो दोस्तो इसका राइट अंस वर बनता है 21 परतिशत निमन मेशि कोन विश्व उसमायन का कारण है जल परदूशन, वायू परदूशन, मिड़दा परदूशन, दवनी परदूशन तो दोस्तो राइट अंस वर आएगा वायू परदूशन ओप्सन तीन नेक्स्ट क्विशन है खेल को जीवन की त्यारी किसने कहा है एडमस ने, कलूंगर्स ने, थरान डाइक्स ने, वेलेंटाइन ने तो दोस्तो इसका राइट अंस वर बनेगा ओप्सन दो कार्ल गूर्शने नेक्स्ट ने, निमन में से कौन शी अंतराष्टिय सस्ता पूरे विश्व में परियावन सुक्षा की देख बाल करती है WWF, WHO, PETA, UN तो दोस्तो इसका राइट अंस वर आएगा ओप्सन पोर UN United Nations केक्टस जैसे पोदे मैं तो पूर्ण है वन प्रस्थिती की तंतर के लिए, रगिस्तान प्रस्थिती तंतर के लिए, गान, गास भूमी के लिए या सवाना के लिए तो दोस्तो राइट अंस वर आएगा रगिस्तान प्रस्थिती तंतर के लिए कौन एक भूमिकत जलस्तर गिरने का कान नहीं है नहीं है पूछा दोस्तो ज्यान से देखिएगा वर्षा की मातरा एनि तिर्जल का निस्कासन मिर्दा पर्दन या गहन किर्शी तो दोस्तो इसका राइट अन्स वराएगा ओप्शन फोर गहन किर्शी दोस्तो दोस्तों इसका राइट अन्स वराएगा ओप्शन वन मान सुनी बायों पारी तंतर में होता है या होती है उर्जा हानी एम खनीजों का लाब उर्जा लाब एम खनीजों की हानी उर्जा एम खनीजों की हानी उर्जा एम खनीजों की हानी उर्जा एम खनीजों का लाब फेडरी कलोराइड, फिट करी, सोडियम बेनिजोएट या सेली सिलिक एशिड तो दोस्तो इसका राइट अन्सवर आएगा option 3, सोडियम बेनिजोएट next question है, परियावन शिक्षन में 6 कारिया करता है, निर्देशन की तरह है, दार्षनी की तरह है, मित्र की तरह है या यह सभी, तो दोस्तो इसका राइट अन्सवर है, यह सभी next question है, वन्यजीव मेतोपून है, क्योंकि यह बोजन का स्तरोत है, जीन का स्तरोत है, जेव निंतन कार्ग है या बोजन वेवस्तर का स्ट्रोत है तो दोस्तो इसका राइटन सूर आएगा क्योंकि यह जेव निन्टिक कार्ग है नेश्ट क्यूसन है उजान सरन उजान सरन यानी उजान परत की हानी के लिए कौन शी गैस उतर दाई है कार्बन डाइक्साइड कलोरो कार्बन या उक्सिजन तो दोस्तो आप सभी को पता है कि उजान सरन के लिए कलोरो फलोरो कार्बन उतर दाई है वन माउट सो महतोपून है क्योंकि नए पोदों से अधीक फल पर आपत होते हैं नए पोदे अधिक सुन्दर प्रतीत होते हैं विरिक्स लगाने से बढ़ते वे मुरुष्टर को रोकने में सायता मिलती है या इस पर अधिक पत्या होने से अधिक परकास सलेशन होता है तो दोस्तो इसका राइट अनसवर आपको बता दूँ कि इसका राइट अनसवर अधिन नगर्शे कन्या कोमारी तो दोस्तो आपको पता है कि बारद करेंगर शेक प्रेमारी कोमारी तक फैला हुआ थैस्तों राइट अनसवर एंपंदये आवाज सथान को अख्षती तो दोस्तो इसका राइट अन्सवर आएगा आवाज सथान को अख्षती Next question है कीट नासियों के अत्यदिक इस्तमाल शेह होगा वायू प्रदूशन, दवनी प्रदूशन, जल प्रदूशन या ये सभी तो दोस्तो इसका राइट अन्सवर आएगा जल प्रदूशन, जल प्रदूशन इस राइट अन्सवर तो दोस्तो आपको मैंने 30 क्यूशन कराए हैं आपको कैसे लगी ये क्यूशन ज़रूर कॉमेंट के दवरा बताएगा, अगर अच्छे लगे है तो ना इस वीडियो वेरी वेरी ना इस वीडियो भी कह सकते हैं और अच्छी नहीं लगी है तो भी कुमेंट करके बताएगा और दोस्तो इस वीडियो को लाइक कर दो और हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो थैंक्यू दोस्तो धन्यवाद बेश टोपलकी और अगरजाम